USA visitor visa में अगर refusal आया है या तो application करना चाहते हैं तो interview में क्या-क्या प्रस्टने पूछे जाएंगे और उसके लिए क्या-क्या आपको preparation करनी होगी और interview के लिए उसके दोरान आपको क्या-क्या करना होगा और क्या-क्या नहीं करना है यह सारे question applicant के मन में कहीं बाहर आते है और उनके regarding हमें काफी questions और phone calls आते हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको question के answer देने के लिए जा रहे हैं तो वीडियो को अंतक जरूर देखें नमस्कार जय हिंद वन्दे मातरम मैं कलपिस चलाविया फीर से एक बार आपका स्वागत करता हूँ हम इस channel पर USA visa के लिए नए नए information के videos upload करते हैं ताकि information आप तक पहुंच सके अमेरिका का visa application के दोरान interview के वक्त आपको यह साबित करना होता है कि USA के बाहर यानि कि आप India से application कर रहे है तो आपकी home country के अंदर आपकी financial capacity होनी चाहिए यानि कि officer को interview के दोरान आपकी बातचीत से ऐसा लगे कि आप USA जाकर वापस आपकी home country में जाएंगे उसी condition में वह आपको USA के visa देंगे आपका family background कैसा है आपका social status क्या है आपका business क्या है और कैसा है यह details visa दिलवाने में और यह न दिलवाने में मुलभूत कारण से रहती है अगर आप officer को convince कर सकते है तो definitely आपको USA का visa मिल जाएगा जब आप DS-160 form भरते है तब आप सारी information application form में add करे या कि आपका study क्या है आपका business क्या है आपके साथ जो लोग USA travel करना चाहते है या तो आपके पती, पत्नी, बच्चे या कोई भी लोग आपके साथ आ रहे है तो उन सब की details आपको application में mention करनी होगी main चीज आपका business का brief आपको form में यह add जरूर से करना है जिससे जब भी आप interview के लिए जाएंगे तब interview लेने वाले officer के सामने आपकी सारी details क्लियर होगी तो आपको visa मिलने के chances बढ़ जाएंगे आपके पास valid passport होना चाहिए और आपका passport six month के अंदर expire नहीं होना चाहिए और आपके passport में दो से ज्यादा page blank होने चाहिए जिससे आपके passport के ऊपर visa का sticker लग सके अगर आपके पूराने passport है तो आप interview के दोरान आप उसको साथ में ले जा सकते है आपका passport कहीं से टूटा फूटा या कोई page निकला हुआ नहीं होना चाहिए USA के application form के अंदर आपकी income mention करनी आवश्यक है आपका USA का tour का खर्चा और आपकी income का तालमेल होना चाहिए अगर आपकी income बहुत ही कम है और आप आपके खुद के पैसो से USA जाने की सोच रहे तो शायद आपका visa reject हो सकता है हमारे पास काफी ऐसी application दूसरी consultancy से refusal होकर आई है जिन में business की कोई भी details detail में नहीं बताई थी उनकी वज़ा से refusal आए थे उसके बाद हमने उनकी application में जो भी कम्या थी उसको दूर करके re-application करके application करवाई और हमने ऐसे काफी client के visa दिलवाए हुए है COVID-19 के दोरान यानि की lockdown के दोरान काफी लोगों ने lockdown के नियमों का उलंगन किया है और काफी लोग पकड़े भी गए थे काफी लोगों की details लेकर उनको छोड़ दिया गया अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है तो आप चेक कीजे कि आपके उपर कोई case बना हुआ नहीं है अगर आपके उपर ऐसा कोई case बना हुआ है तो आपकी application पर उसकी negative impact पड़ सकती है हमारा office गुजरात में है और गुजरात में दारूबंदी है फिर भी किसी ने गलती से इस नियम का तोड़ा है या फिर गुजरात के बाहार अगर आपने दारू या ड्रक्स का सेवन करके अगर driving किया है या तो कोई भी crime किया है और आपके उपर कोई case बना है तो उसकी negative impact भी आपकी visa application पर हो सकती है USA visa की application के लिए आपको कोई ज्यादा document लेने की ज़रूरत नहीं है आपको और कोई ज्यादा इकठा document करके लेके पुरा बंच करके जाना ऐसा जरूरत नहीं है आपका visa मिलना या visa नहीं मिलना यह चीज आपके confidence पर ज्यादा depend करता है यानि कि जब आप visa officer के सामने कोई भी जवाब दे तो वह आपका जवाब confidence से भरा होना चाहिए और यह confidence आपका तब ही आएगा जब आपने पूरी तरीके से interview की preparation की है कई बार ऐसा होता है कि visa officer question पूछते है और interview देने वाला जवाब कुछ और देता है ऐसे वक्त में visa officer समझ जाते है कि यह सही answer नहीं दे पा रहे है तो आप चाहे जो भी answer दे सच जूट आप जो भी बोले पूरे confidence के साथ बोले ज्यादतर आपकी application form में जो भी details आपने add की है वह सारी details visa officer की screen पर होती है और visa officer काफी train होते है यह आपकी body language के उपर से आप क्या बोल रहे है सही बोल रहे है या गलत बोल रहे है या फिर आप बात को घुमाते है या फिर आप कोई story बना रहे है ऐसी कोई भी हरकत करते है तो वह आपकी body language से judge कर लेगा और उसकी negative impact आपकी visa application के उपर पड़ेगी अगर आप भारत में पहले कहीं कोई और जगा पर घुमने गए है ऐसा visa officer ने question किया कि आप और कई जगा पर घुमे है तो अगर आपका यह question का answer yes है तो आप कौन-कौन सी जगा पर घुमने के लिए गए है वह सारी details आपको याद होनी चाहिए अगर आप कहीं घुमने नहीं गए है ऐसा तो होगा ही नहीं तो आप चाहें कहीं पर भी गए है उसकी summary याद रखे आपको जब भी एक question पूझा जाए तब आप उसके answer confidence से दे देंगे जो आपको visa दिलवाने में मदद करेगा अगर आप कहीं पर नहीं गए है उस जगह का नाम दे दिया आपने और उनके अगर detail में कुछ inquiry करेंगे पूछेंगे तो आप उनका answer नहीं दे पाएंगे तो visa officer को जो भी है वही answer दे उनमें से कुछ ना चूपाए तो आपके USA के visa मिलने के chances बढ़ जाएंगे अमरिका में आप कौन-कौनसी जगह पर घूमने के लिए जाने वाले हो या सारी information आपके पास होनी चाहिए day-to-day itinerary, hotel के नाम कौनसी जगह पर घूमने के लिए जा रहे हो यह सारी जगह के नाम के पता होने चाहिए अगर हो सके तो उस जगह की speciality क्या है वहां की खासियत क्या है वहां पर क्या-क्या देखने लायक है क्या-क्या खाने लायक चीज है उन सारी जगह के नाम उनकी सारी details अगर आपको याद है तो आप आपको पुछे गए question के answer सटिक तरीके से और जल्दी से दे पाएंगे काफी लोग tour book करवा लेते हैं जिनकी details उनके साथ जाने वाले या तो उनकी wife या बच्चे या friend जो भी है उसको नहीं होती है तो आपने जो भी tour book किया है उनकी सारी details आपके साथ जो भी लोग जाने वाले है उन सब के साथ share करें यानि की आपका tour का कितना खर्चा हुआ है आपने कितने दिन के लिए tour के लिए जाने वाले हो अमीरियका में आप कौन कौन सी जगा पर रहने वाले हो और वहां आपको खाना कैसा दिया जाएगा आपको कौन सी flight में जाना है कौन सी flight में आप वापस आने वाले हो आपका accommodation कैसा होगा या सारी details आपके पास होनी चाहिए और आपके साथ जो भी लोग travel कर रहे है उन सब को भी यह पता होना चाहिए USA के visitor visa के उपर आप USA में job नहीं कर सकते हैं USA के visitor visa के उपर आप USA में job नहीं कर सकते हैं business या job के लिए visa category अलग रहती है पर अगर आप गलती से भी visa officer ने आपको यह प्रश्ण पूछा और आपने बताया कि आप अमेरिका जगर job करना चाहते है तो आपको visa नहीं मिलेगा काफी लोग ऐसे question पूछते हैं कि क्या अमेरिका जाने के लिए उससे पहले किसी दूसरे देश में जाना जरूरी है यह एक अच्छा question है तो ऐसी कोई जरूरत नहीं है काफी ऐसे application हमने process की है कि जिन्होंने fresh passport issue करवाया हो और उसी passport पर उनको USA का visa मिला है और काफी ऐसे application भी है कि जो कई country में घूमे है फिर भी USA ने visitor visa reject कर दिया है तो यह जरूरी नहीं है कि USA के visa लेने से पहले आपको दूसरी country में tour करनी चाहिए या अगर आपने और कोई दूसरी country में travel किया है तो आपको immigration का भी एक experience हुआ होगा जो आपके body language में आपके confidence में बढ़ोतरी करेगा और यही confidence आपको visa दिलवा सकता है यानि आपको visa मिलना या नहीं मिलना उसका आपके confidence के उपर depend रहेगा यानि कि आपको कोई भी question पूछेंगे तो उसका answer confidence के साथ दीजिए नजर से नजर मिला के दीजिए हमारी यहाँ जो लोग USA visa के लिए registered है उनका हम one to one interview preparation करवाते हैं जिससे visa interview के दोरान या तो immigration के दोरान उनको पूछे गए question के answer सरलता से दे सकें जो लोग हमारी office पर नहीं आ सकते हैं हमारा office अमदाबाद में है गुजरात में यानि कि जो गुजरात बाहर से हैं उन सभी registered client को हम interview की preparation video calling के माध्यम से करवाते हैं तो आपको उसकी detail description में दी गई हुई है जिसमें video की एक link है कि अमदाबाद या गुजरात के बाहर रहते हैं आप और आप आपकी application हमारी company के द्वारा करवाना चाहते हैं तो please आप हमें comment करने से पहले description में दिये गए video को पहले पूरा देखे उसके बाद आप हमारे साथ contact कर सकते हैं हमारा प्रयास ये रहेगा कि आपका पूरा question उस video में आपको answer मिल जाएंगे उसके बाद हम आपके case की बात कर सकते हैं अगर आपके नस्दीक में कोई भी person आपका मित्र, दोस्त, रिष्तेदार USA जाने के लिए preparation कर रहा है तो इस video को उस तक जरूर से पहुंचाए उसे WhatsApp कीजिए आपकी छोटी सी मदद से उसका अमेरीका जाने का सपना पूरा हो सकता है आप इस video को पहली बार देख रहे हैं यानि कि आप हमारी channel पर पहली बार आये है तो इस channel को subscribe कीजिए जिसे USA के लिए नए नए news आप तक तुरंद पहुंच सकें अगर आप कोई topic पर वीडियो बनाना चाहते है यानि कि आप कोई topic पर वीडियो देखना चाहते है तो आप comment करें जितनी ज़्यादा comment आएगी उसके base पे हम वीडियो का topic चूज करेंगे और आप तक पहुंच आएगे आपके like और comment हमें नए नए वीडियो बनाने के लिए motivate करते है आपने इस वीडियो को like किया है और channel को subscribe किया है इसलिए आपका खुब खुब धन्यवाद जय हिंद वंदे मात्रम भारत माता की जय